Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Sumitomo Chemical India Limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर दिए गए हैं। इनकम की बात करें तो इस बार 700.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 568.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 668.0 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन इंक्रीज हुआ है। एक्सपेंसेस 552 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 593.5 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 586.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत कम है, इसके कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 148.8 करोड़ का 23 में, पिछले क्वार्टर में 75.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 81 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में दोनों की ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज है और नेट प्रॉफिट है 109.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 54.7 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 72 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। और ईपीएस की बात करें तो कंपनी का जो ईपीएस है इस बार का अगर देखा जाए तो 2.2 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट जो है क्वार्टर एंडेड का बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया है, क्योंकि इनकम प्रॉफिट दोनों इंक्रीज किया है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 2939.6 करोड़ का और 23 में thirty five hundred fifty five percent sorry thirty five hundred fifty five point eight crore का। एक्सपेंस भी कंपनी का डाउन है, इनकम में भले डाउन हुआ है और एक्सपेंसेस देखिएगा तो एक्सपेंस है 2436.6 करोड़ का, 23 में 2901 करोड़ का। एक्सपेंस भी डिक्रीज किया, इनकम डाउन है फाइनेंशियल ईयर एंडेड में और एक्सपेंसेस भी डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 502.9 करोड़ का, 23 में 654 करोड़ का डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी का जो प्रॉफिट है 369.7 करोड़ का, 23 में 502.2 करोड़ का डाउन देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का 7.4 रुपीज का 23 से डाउन है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड में तो कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज किया है, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में उतना ही ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके stand alone financial result cover करें तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी अपना इनकम जनरेट किया 691.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 567 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 668 करोड़ का इनकम है। इनकम में क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यह इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है इस बार का 542.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 491.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 586 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया। गाइस यहाँ पे इनकम भले इंक्रीज हो रहा है लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंस बहुत कम हुआ, उसके कारण प्रॉफिट इंक्रीज किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 148.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 75.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 81.9 करोड़ का प्रॉफिट है। Operating profit quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 109.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 54.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर 72.4 करोड़ का प्रॉफिट है।
Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS two point one nine rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड जितना स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ उतना ही ज़्यादा वीक फिनेंशियल ईयर एंडेड में है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट पेश किया। अगर हम इसके शेयर की रिजल्ट की बात करें, फाइव थर्टी में इसका रिजल्ट पब्लिश किया था, फोर हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपये इसका शेयर क्लोज किया, zero point six one percent का प्रॉफिट है। वन मंथ में टेन परसेंट का प्रॉफिट है और सिक्स मंथ में फिफ्टीन पॉइंट थ्री परसेंट का प्रॉफिट है। और अगर हम बात करें इस कंपनी का शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई पे ट्रेड कर रहा है, इसलिए अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो वेट कीजिए, इसको करेक्शन लेने दीजिए। एटलीस्ट इसको आ, हम बात करें तो कंपनी जो है यहाँ पे जो करेक्शन ले सकता है अराउंड, अगर हम देखेंगे तो कंपनी जो करेक्शन लेगा गाइज यहाँ पे अराउंड अगर फोर हंड्रेड टेन रुपीज़ के आसपास कंपनी करेक्शन ले सकता है। इसलिए आप इसमें थोड़ा वेट कीजिए गाइज, करेक्शन लेने दीजिए, उसके बाद आप इस four hundred ten to fifteen rupees के आसपास आने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो को एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.